तो आसनसोल लोकसभा से पवन सिंह ना सही, लेकिन भोजपुरी की शेरनी कहे जाने वाली, बिहार की शेरनी कहे जाने वाली Akshra Singh आसनसोल लोकसभा सीट से चुनावी रण में कूद कर ताल ठोक सकती है। Bageshwar Baba के पास पहुंचती है Akshra Singh और तब पहुंचती है जब यह पता चलता है कि भारतीय जनता पार्टी उनको आसनसोल से लोकसभा प्रत्याशी बना सकती है। बाबा बागेश्वर का आशीर्वाद उनको कितना काम आएगा ये मुझे नहीं पता है, लेकिन अभी उनको जनता का प्यार जो है और जनता का आशीर्वाद का जरूरत है। ये पता चल रही है कि पवन सिंह जैसे ही आसनसोल, आ, लोकसभा सीट से भारतीय जनता पार्टी का टिकट वापस किए, वैसे का वैसे ही Akshra Singh की राजनीतिक कैरियर में एक उछाल आया और भारतीय जनता पार्टी उनको आसनसोल लोकसभा सीट से टिकट देने पर विचार विमर्श करने लगी। राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के यहां सुगबुगाहट चलने लगी कि भारतीय, भारतीय जनता पार्टी जो है वो आसनसोल से पवन सिंह के बाद जो है वो, अ, Akshra Singh को सीट पर चुनाव लड़ा सकता है आसनसोल लोकसभा सीट से। इसी बीच Akshra Singh बाबा बागेश्वर के यहाँ कार्यक्रम करती नजर आई, उनके घुटनों में ग-, चरण, चरण स्पर्श कर से करके जो है वो आशीर्वाद लेती नजर आई। बाकी Akshra Singh जो बिहार की बिटिया है, जो बॉलीवुड में काम कर चुकी है, भोजपुरी में काम कर चुकी है, वो अपने राजनीतिक करियर को आ-, आगे बढ़ाना चाहती हैं। आपको पता है कि प्रशांत किशोर जी की पार्टी जनसुराज, उसको उन्होंने कुछ दिन पहले ज्वाइन किया था अपने पिताजी के साथ। इसके बाद वो अपने राजनीतिक करियर में आगे बढ़ना चाहती थी, लेकिन इसी बीच पवन सिंह को आसनसोल से चुनाव मैदान में उतरना था। भारतीय जनता पार्टी आसनसोल लोकसभा से उनको अपना लोकसभा प्रत्याशी बनाती है और बात चलती है कि आसनसोल से उनको भारतीय जनता पार्टी टिकट देगी, पवन सिंह वहां से चुनाव लड़ेंगे। पवन सिंह खुश होते हैं, लेकिन 12 घंटे बाद पवन सिंह कहते हैं कि मैं आसनसोल लोकसभा से किन्हीं कारणों बस जो है चुनाव नहीं लड़ सकता हूं। पवन सिंह जेपी नड्डा जी के पास जाते हैं, वो कहते हैं मैं आरा बक्सर सासाराम लोकसभा सीट से चुनाव लड़ना चाहता हूं। जेपी नड्डा जी कहते हैं मैं विचार और विमर्श करूंगा। पवन सिंह मीडिया से मुखातिब होते हैं और वो कहते हैं जो होगा अच्छा होगा। अब आसनसोल से पवन सिंह नहीं तो कौन, आसनसोल से किसी ना किसी को तो भारतीय जनता पार्टी चुनावी रण में जरूर उतारेगी। तो ये खबर आई उड़ते उड़ते, सूत्रों के मुताबिक ये खबर आई कि भारतीय जनता पार्टी आसनसोल से पवन सिंह की जगह Akshra Singh को टिकट देगी। Akshra Singh भारतीय जनता पार्टी अभी तक ज्वाइन नहीं की थी, लेकिन वो वर्तमान सांसद रवि किशन, निरहुआ, मनोज तिवारी के संपर्क में थी और वो चाहती थी कि उनको विधानसभा या लोकसभा का टिकट जो है भारतीय जनता पार्टी कहीं से दे। और, अ, वो चाहती क्या थी कि आसनसोल से उनको टिकट मिलने की जो है वो खबरें तेज होने लगी। अब Akshra Singh इसी बीच बाबा बागेश्वर के धाम पहुंचती है, धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री को म-, अ, अ, मत्था नवाती है, उनके चरण स्पर्श करती है। अब वो आशीर्वाद के लिए पहुंची थी या परफॉर्मेंस के लिए, इसको तो नहीं पता, लेकिन जो उनके चाहने वाले हैं वो ये बात कह रहे हैं कि Akshra Singh आसनसोल से चुनाव लड़ने से पहले बाबा बागेश्वर के यहां आशीर्वाद लेने पहुंची। अब बाबा बागेश्वर उनकी नैया के खेवैया बनेंगे या फिर जनता नैया की खेवैया बनेगी? चुनाव में तो सब जगह जनता ही नैया की खेवैया बनती है। बाबा बागेश्वर आशीर्वाद देकर क्या Akshra Singh का भविष्य बता पाएंगे, क्या उनका पर्चा बना पाएंगे, ये तो भविष्य बताएगा। लेकिन आसनसोल से पवन सिंह के जगह बा-, आ, जो है Akshra Singh को टिकट मिलने की सुगबुगाहट तेज है और अब पवन सिंह आउट और Akshra Singh आसनसोल में इन हो सकती हैं। पवन सिंह अब कहां से चुनाव लड़ेंगे ये भी संशय का विषय है। Akshra Singh को भारतीय जनता पार्टी विश्वास जताकर चुनाव मैदान में आसनसोल से उतारेगी, ये भी संशय का विषय है। लेकिन Akshra Singh जो है इन तमाम बातों पर अभी टिप्पणी करने से बच रही हैं। बाबा बागेश्वर के यहाँ आ, आ, जो है Akshra Singh पहुंची हुई हैं, वहां आशीर्वाद ले रही हैं और खेसारी लाल यादव भी ठुमके लगाकर आशीर्वाद ले रहे हैं। अब ये दोनों तर्क मैं क्या समझूं? आप कुछ लोग कह रहे हैं कि पवन सिंह को अगर टिकट नहीं मिला तो वो निर्दलीय भी लड़ सकते हैं, आरजेडी से भी लड़ सकते हैं। आरजेडी से तो नहीं लड़ेंगे ये बात तय है, लेकिन तेज प्रताप यादव से वो कई बार मिल चुके हैं। तो आरजेडी राजनीति में कहते हैं किसी, आ, किसी का कोई माई बाप नहीं होता है, अपने भले के लिए राजनीति सबको ही करता है। लोकतंत्र की यही खूबसूरती है कि कब किसकी कौन गोद में बैठ जाए ये भी नहीं पता। पवन सिंह अब कहां से चुनाव लड़ेंगे उसको छोड़िए, Akshra Singh आसनसोल से उनको टिकट मिलेगा ये संशय का विषय है। आप लोग बता सकते हैं कि Akshra Singh जो है वो आसनसोल से टिकट हासिल कर पाएंगी भारतीय जनता पार्टी का, और अगर कर पाएंगी तो वो क्या जीत पाएंगी, और जीतेंगी तो कितने वोटों से जीतेंगी। आपको पता है कि 2019 में भारतीय जनता पार्टी ने, आ, बाबुल सुप्रियो को वहां पर अपना कैंडिडेट बनाया था। बाबुल सुप्रियो वहां पर 2 लाख वोट से जीते हैं टीएमसी के एक प्रत्याशी को हराकर। इसके बाद टीएमसी, अ, बाबुल सुप्रियो भारतीय जनता पार्टी छोड़कर टीएमसी ज्वाइन कर लेते हैं और 2022 आते आते वहां पर उपचुनाव की स्थिति उत्पन्न हो जाती है और टीएमसी जो है 2022 के उपचुनाव में तृणमूल कांग्रेस ममता बनर्जी की, ममता बनर्जी की जो पार्टी है उसने, अ, शत्रुघ्न सिन्हा, बॉलीवुड के मशहूर कलाकार शत्रुघ्न सिन्हा के ऊपर भरोसा जताकर उनको टिकट देती है। और इसके बाद भारतीय जनता पार्टी अग्निमित्रा पाल को 2022 में टिकट देती है बाबुल सुप्रियो के इस्तीफा देने के बाद। बाबुल सुप्रियो जो है वो टीएमसी ज्वाइन कर लेते हैं, अग्निमित्रा पाल भारतीय जनता पार्टी के टिकट से चुनाव लड़ते हैं और इसके बाद शत्रुघ्न सिन्हा लगभग 3.5 लाख वोट से अग्निमित्रा पाल जो बीजेपी के कैंडिडेट थे उनको हरा देते हैं और वहां पर 2022 के उपचुनाव से टीएमसी के सांसद शत्रुघ्न सिन्हा इस वक्त सांसद बने हुए हैं। अब भारतीय जनता पार्टी शत्रुघ्न सिन्हा के एवज में किसको टिकट देती है जो शत्रुघ्न सिन्हा पर भारी पड़े, क्योंकि पवन सिंह को जब टिकट दिया गया ये लगा कि पवन सिंह शत्रुघ्न सिन्हा पर भारी पड़ेंगे और इसलिए उनको टिकट दिया गया, लेकिन पवन सिंह ने मना कर दिया। शत्रुघ्न सिन्हा से मीडिया वालों ने पूछा कि पवन सिंह कौन है, हु इज पवन सिंह, तो पवन सिंह कौन है, कहां से है, बिहार से है या कौन है, शत्रुघ्न सिन्हा को यह पता नहीं था। यानी पवन सिंह आयरा गैरा नत्थू खैरा हो गया और शत्रुघ्न सिन्हा को ही नहीं पता। और जब पवन सिंह से पूछा गया कि क्या आप शत्रुघ्न सिन्हा के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे, तो पवन सिंह ने कहा मैंने उनको देखकर ब-, मैं उनको देखकर बड़ा हुआ हूं। अब रही चुनाव की बात तो मैं जरूर लड़ूंगा। अब ये आने वाला वक्त बताएगा कि वहां किसका पलड़ा भारी होगा। अभी वहां पर टीएमसी के सांसद शत्रुघ्न सिन्हा है, भारतीय जनता पार्टी 2019 में जीती थी, लेकिन साल 2022 के उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी को वहां पर करारी शिकस्त लगी थी। तो अब क्या भारतीय जनता पार्टी 2024 के लोकसभा में दांव खेलकर Akshra Singh को टिकट देकर वहां से जीत हासिल कर पाएगी, यह संशय का विषय है। आप इसकी जानकारी दीजिए, Akshra Singh को टिकट देना भारतीय जनता पार्टी के लिए अच्छा है या बुरा? अगर दिया तो जीतेंगी अक्षरा या कचरा करके चली आएंगी अक्षरा? आप दीजिए जानकारी। बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद।